और Commodity Superfast में सबसे पहले बात करते हैं इस वक्त की पांच अहम खबरों की। पहली खबर यह है कि Gold में मुनाफा वसूली आई है। एमसीएक्स पर सोने का भाव सैंतीस हज़ार आठ सौ पचास रुपये के नीचे है। चांदी में करीब पाँच सौ रुपये की गिरावट है, तैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये के नीचे है। कॉमेक्स पर सोना पंद्रह सौ दस डॉलर तक लुढ़का है और ट्रेड वार तनाव कम होने की संभावना से कीमतों पर दबाव देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर बात करें क्रूड की तो कच्चे तेल में तेज़ी है। ब्रेंट का भाव उनसठ डॉलर प्रति बैरल के ऊपर है और एमसीएक्स पर कच्चा तेल उनतालीस सौ पचास के करीब है। मंदी की चिंता कम होने से कीमतों में तेज़ी आई है। ओपेक की उत्पादन कटौती से भी कीमतों को सपोर्ट मिला है। एमसीएक्स पर इस वक्त तीस रुपए की तेज़ी क्रूड में दिख रही है। अब बात करते हैं नेचुरल गैस की। नेचुरल गैस में शानदार बढ़त है। एमसीएक्स पर नेचुरल गैस का भाव एक सौ सत्तावन के ऊपर पहुंच चुका है। करीब करीब तीन, अभी तो करीब सवा दो परसेंट की तेज़ी है, लेकिन इंट्राडे में ये तेज़ी और ज़्यादा थी। और इसके पीछे वजह यह है कि अमेरिका में अनुमान से कम सप्लाई की वजह से कीमतों को सपोर्ट मिला है। निकल की बात करें तो यहाँ पर अच्छी तेज़ी है, ग्यारह सौ चालीस के करीब है एमसीएक्स पर निकल का भाव। वायदा में करीब एक परसेंट की मजबूती है। इंडोनेशिया से और एक्सपोर्ट बैन की आशंका है, उसका इम्पैक्ट भी हमने प्राइस के ऊपर देखा है। ग्वार की बात करें तो ग्वार वायदा में मजबूती है। पांचवीं अहम खबर कमोडिटी की, ग्वार सीड का सितंबर वायदा चौवालीस सौ पचास रुपये के ऊपर है। करीब करीब सवा दो परसेंट की तेज़ी इस वक्त ग्वार सीड में दिख रही है और वायदा में भाव डेढ़ परसेंट, अभी दो परसेंट से ज़्यादा बढ़ा हुआ है। ग्वारगम का भाव आठ हज़ार छः सौ रुपये के ऊपर है। तो ये पांच अहम खबरें, लेकिन अब बात होगी पांच ट्रेडिंग कॉल्स की और ये बताने के लिए हमारे साथ राजीव कपूर हैं, ट्रस्ट लाइन के कमोडिटी हेड। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आ, पहला सवाल मेरा आपसे Silver के ऊपर होगा। Gold के साथ साथ चांदी में भी आ, एक करेक्शन आया है, एक प्रॉफिट बुकिंग आई है। चार सौ रुपये तक चांदी के दाम नीचे हैं। इस गिरावट पर खरीदें या बेचें या रुकें?
मृत्युंजय जी, ऐसा लगता है कि बाज़ार ने एक double top kind of formation बनाया है। टेक्निकली थोड़ा बाज़ार और गिरावट दिखा सकता है। यहाँ से मैं समझता हूँ तीन सौ चार सौ पॉइंट की और एक फॉल देखने को मिल सकता है। थोड़ा और बाज़ार ऊपर आए, around forty three seven fifty seven hundred के आसपास आए तो बिकवाली कर सकते हैं और जो स्टॉप लॉस है उसे तैंतालीस नौ सौ पच्चीस का रख सकते हैं। नीचे में टारगेट तैंतालीस चार सौ से तैंतालीस तीन सौ रख सकते हैं।
हम्म क्रूड पर क्या कमेंट है आपका? क्रूड में जो तेज़ी है ये और बढ़ने वाली है और आज शाम के कारोबार के लिए क्या कच्चा तेल खरीदना चाहिए?
हाँ मृत्युंजय जी देखिए, थोड़ा सा ग्लोबल इक्विटीज़ का सिनेरियो थोड़ा इंप्रूव हुआ है, जिससे क्रूड को भी सपोर्ट मिला है। प्लस लास्ट जो इन्वेंट्रीज आए थे वो तो काफ़ी बेरिश आए थे, बट उसके बावजूद क्रूड ऑयल का दाम उनतालीस सौ के आसपास समाव आकर टिक जाता है। तो मुझे लगता है ये रैली और कंटिन्यू कर सकती है। मैं समझता हूँ बाजार उनतालीस सौ पचानवे चार हज़ार तक जा सकता है। तो महज एक ये ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है, इसको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस से ही ट्रेड करना है। करंट मार्केट रेट पे बाय कर सकते हैं। उनतालीस सौ पंद्रह का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखना है और उनतालीस सौ पचानवे का टारगेट रखना है।
निकल में क्या करना चाहिए? निकल में तेज़ी लगातार बनी हुई है और कितनी तेज़ी आप देख रहे हैं, या फिर आपको लगता है कि मार्केट अब टॉप आउट हो चुका है?
हाँ Mrityunjay ji, top out kind of तो अभी कुछ दिखता नहीं है, महज एक ऐसा लगता है कि एक करेक्शन और नीचे की तरफ आ सकता है। बाजार ओवरऑल ग्यारह सौ पचास और ग्यारह सौ दो दायरे में ट्रेड कर रहा है। फ्राइडे भी हमने ग्यारह सौ से एक रिकवरी आते हुए देखा था और उसे आज फिजल आउट होते हुए देखा अराउंड ग्यारह सौ पचास पचपन के आसपास। तो अभी ऐसा लगता है कि ये गिरावट थोड़ी सी और गहरा सकती है, ग्यारह सौ बीस ग्यारह सौ पंद्रह तक बाजार नीचे में फिसल सकता है। तो इसको एक महज एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी इंट्राडे बेसिस पर ग्यारह सौ पैंतीस पर बेचना चाहिए। ग्यारह सौ छियालीस का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखना है। ओवरऑल ट्रेंड अभी भी स्ट्रांग है, बट एक करेक्शन डाउनवर्ड लगता है तो ग्यारह सौ बीस का टारगेट रखना है।
लेड में अभी क्या करना चाहिए?
लेड ट्रेडिंग रेंज में है एक सौ अट्ठावन एक सौ पचास तक। बाजार ने डाउनवर्ड मूवमेंट पकड़ा है, एक सौ बावन पचास तक नीचे में फिसल सकता है, एक सौ चौवन पर बेचना चाहिए।
ओके, नेचुरल गैस में अभी आपको लगता है कि बाइंग करने का मौका बना हुआ है, या फिर जिस तेज़ी से मार्केट ऊपर आया है आपको लगता है कि अब करेक्ट भी हो सकता है?
हाँ मृत्युंजय जी, थर्सडे को इसने सॉरी वेडनेसडे को इसने बहुत इंपॉर्टेंट एक रेसिस्टेंस को ब्रेक किया था एक सौ चौवन रुपये का, और बाजार आज सुबह उसके ऊपर खुला और लगातार उसके ऊपर ट्रेड होते हुए देख रहे हैं हम इसे। मुझे लगता है एक सौ छप्पन पे खरीद के चलना चाहिए। एक सौ बावन पचास का स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखें, एक सौ साठ तक का टारगेट आ सकता है।
अब शुरू करते हैं सवाल जवाब, और पहला सवाल है वकील चंद का, दिल्ली से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पूछिए वकील चंद साहब।
सर मेरा कॉपर है, कॉपर में मैंने पूछना है।
हाँ पूछिए।
सर चार सौ चालीस में सेल है तो क्या करना चाहिए?
चार सौ चालीस पर आपने सेल किया है।
जी सर।
ओके, अभी कॉपर का भाव है चार सौ पैंतालीस रुपये, छियालीस रुपये के करीब है और चार सौ चालीस पर आपने बिकवाली की है। आ, क्या करें राजीव जी, बने रहे हैं अभी ट्रेड में?
जी बने रह सकते हैं, थोड़ा और नीचे आ सकता है, चार सौ बयालीस तक का इसमें डाउनफॉल लगता है कि आ सकता है। स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करके चलें। फोर फोर्टी एट के अगर ऊपर आज बाजार टिकता है तभी इसमें से एग्जिट करें, अदरवाइज वेट करें। नीचे में चार सौ बयालीस तक का मुझे इसमें गिरावट दिखती है, वहाँ पर एक बार एग्जिट करें।
ठीक है, नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ सुरेंद्र हैं बीकानेर से, पूछिए सुरेंद्र।
हाँ जी, नेचुरल गैस पे सवाल था। अभी क्या करना चाहिए? एक सौ साठ में एक सौ अट्ठावन रुपये पे मैंने बाइंग की हुई है।
एक सौ अट्ठावन पे आपने बाई किया है।
हाँ जी।
ओके, एक सौ छप्पन रुपये बीस पैसे का लेवल है, करीब करीब पौने चार रुपए की तेज़ी अभी दिख रही है। एक सौ अट्ठावन तक का टारगेट अभी आप देख रहे हैं राजीव जी?
जी मृत्युंजय जी, अभी पहले हमने बताया हमारी टॉप फाइव कॉल्स में भी है। एक सौ छप्पन पर ये एक एक लॉट और एवरेज कर सकते हैं, एक सौ सत्तावन का एवरेज बनेगा। एक सौ तिरपन पचास का स्टॉप लॉस रखें, एक सौ साठ तक का टारगेट आ सकता है इसमें।
अच्छा, आज आज दिख जाएगा ये टारगेट एक सौ साठ का।
जी मृत्युंजय जी, मुझे लगता है कि आज ही आ जाना चाहिए टारगेट, आज आने की पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी हैं इसमें।
ठीक है, दीपक जुड़ रहे हैं हमारे साथ इंदौर से, पूछिए दीपक।
सर दिवाली तक चने का क्या व्यू रहेगा सर? कुछ क्या छियालीस सौ सैतालीस सौ का लेवल देखेगा?
दिवाली तक चने का क्या व्यू रहेगा, क्या लगता है आपको दिवाली तक चने का भाव राजीव जी?
चना मृत्युंजय जी रेंज में ही लगता है मुझे, बयालीस सौ नीचे में और ऊपर में चवालीस सौ पचास। तो अभी फ़िलहाल मुझे इसी दायरे में आता हुआ दिखता है चना, और ऐसा नहीं लगता कि त्योहारी मांग के कारण बहुत ज़्यादा इसमें तेज़ी आएगी, बट चवालीस सौ साढ़े चवालीस सौ जा सकता है त्योहारी मांग के रहते हुए। बट ओवरऑल एक कैप रहेगा इसमें, because आप भी जानते हैं इसमें काफ़ी बफर भी पड़ा है गवर्नमेंट का, तो जब भी हायर रेट होंगे तो वहाँ शायद बफर ऑफलोड होता है, उसके कारण फिर फिजिकल मार्केट में फिर एक रेसिस्टेंस देखने को मिलेगा। जब तक बाज़ार चवालीस सौ पचास पैंतालीस सौ के ऊपर सस्टेन नहीं करता, मुझे लगता नहीं बाज़ार आसानी से बहुत बड़ा एक तेज़ी दिखाएगा। बट डाउन साइड भी बहुत लिमिटेड है, बयालीस सौ एक बहुत मेजर बैरियर सपोर्ट है नीचे में।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ उदित हैं, पूछिए उदित।
जी सर, मृत्युंजय जी नमस्कार।
नमस्कार, पूछिए।
हाँ, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ सर कि Gold और Silver का जो पॉजिटिव ट्रेंड है वो अभी चालू है या फिर वो अभी खत्म हो चुका है, थोड़ा निगेट हो चुका है?
हम्म ये ये महत्वपूर्ण सवाल है और बड़ा सही वक्त में आपने ये सवाल पूछा है राजीव जी। आ देखिए, यही होता है जब मार्केट करेक्ट होता है या फिर लंबी और बड़ी तेज़ी के बाद जब बाजार में गिरावट आती है तो ये सवाल आते हैं कि क्या ये सिर्फ करेक्शन है या फिर ये गिरावट लंबी चलेगी, नरमी की शुरुआत है। तो अब इनका ये सवाल है कि क्या Gold और Silver का जो पॉजिटिव ट्रेंड बताया जा रहा था वो अभी भी कंटिन्यू है और ये सिर्फ करेक्शन है, क्या कहेंगे आप?
अभी भी देखिए पॉजिटिव ट्रेंड अंडरटोन पॉजिटिव ही रहेगा इसका सोने और चांदी का। ऐसा कुछ नहीं है कि ट्रेंड रिवर्सल हो गया है, ये महज एक करेक्शन है। होता क्या है, बाजार जब एक बहुत बड़ी रैली ऊपर की तरफ लेता है या बहुत बड़ी गिरावट नीचे में लेता है तो बाजार फिर एक दायरे में चला जाता है, तो उसे हम करेक्शन कहते हैं। तो अभी Gold Silver दोनों मुझे करेक्शन के अंदर दिखते हैं। बहुत बड़ा इसमें गिरावट आएगा नहीं। एक स्टीप फॉल हमने लास्ट वीक आते हुए देखा था, मुझे लगता है उस दिन के जो बॉटम्स हैं वो एक मेजर सपोर्ट होंगे और उन बॉटम्स के नीचे बाजार जाता है, मतलब सोना अगर सैंतीस हज़ार के नीचे सस्टेन कर जाए, चांदी बयालीस हज़ार के नीचे सस्टेन कर जाए, तब हम मान सकते हैं कि बाजार का ट्रेंड रिवर्सल हुआ है। अदरवाइज बाजार में गिरावट पर लंबी अवधि के लिए, मध्यम से लंबी अवधि के लिए अपॉर्चुनिटी खरीदने का ही लगता है हमें।
ठीक है, प्रवीण है हमारे साथ नेक्स्ट कॉलर, पूछिए प्रवीण,
हाँ, मैं मेंथा के बारे में सवाल था मेरा, मुझे क्या भाव में मेंथा लेनी चाहिए, आगे मुझे क्या भाव मिल जाएगा?
क्या भाव में मेंथा लेना चाहिए? तेरह सौ सोलह रुपये नब्बे पैसे का भाव है। क्या ये लेवल बाइंग के लिए ठीक है राजीव जी, या फिर एक गिरावट का वेट करें?
मृत्युंजय जी, अभी बहुत मेजर रेसिस्टेंस है, तेरह सौ पच्चीस का लेवल एक बहुत अहम रहेगा इसके लिए। अगर बाजार तेरह सौ पच्चीस के ऊपर सक्षम रहा चलने में, तब तेरह सौ साठ तक मुझे मैक्सिमम लगता है, बट तेरह सौ साठ के ऊपर लगता नहीं है क्योंकि फंडामेंटल जिसके सपोर्ट में नहीं है। हालांकि बाजार में फिजिकल मंडियों में अभी जो आवक है थोड़ा त्योहारी सीज़न के कारण थोड़ी कम रही है, क्योंकि किसान वगैरह मंडी में तेल लेकर आए नहीं बेचने के लिए, अपनी फसल लेकर बेचने के लिए नहीं आए, तो उसके कारण बाजार में उछाल जरूर आया है, बट सस्टेनेबल नहीं लगता। टेक्निकली बात करूँ तेरह सौ पच्चीस के ऊपर तेरह सौ साठ जा सकता है, तेरह सौ साठ के ऊपर बाजार लगता नहीं है अभी जाता हुआ।
ठीक है, विकास हैं हमारे साथ सोलापुर से, पूछिए विकास।
हेलो सर, सर मेरा कॉटन के बारे में फिर से सवाल है और लीड कॉटन मैंने सेल करके लेके, लेकिन फिलहाल में नुकसान पे ही अभी तक। कब तक नीचे आ?
कॉटन में आज तो तेज़ी है एक सौ दस रुपये की, बीस सात सौ चालीस का लेवल है। क्या आउटलुक, क्या ट्रेंड आप देख रहे हैं राजीव जी कॉटन का?
हाँ मृत्युंजय जी, कॉटन ने काफ़ी भारी एक गिरावट दिखाई है बाईस साढ़े बाईस हज़ार के स्तर से, और हमने बीस हज़ार चार सौ तक इसे आते हुए पाया। बीस हज़ार बीस हज़ार चार सौ फिर से एक अहम सपोर्ट एरियाज़ हैं। लास्ट जो तेज़ी बना था वो वो भी बीस हज़ार के आसपास से ही बना था और वहाँ से बाज़ार साढ़े बाईस तेईस हज़ार तक गया था, तो काफ़ी नीचे स्तर है। यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग ना करें कॉटन में। अगर शॉर्ट करना है तो इक्कीस हज़ार दो सौ पचास, इक्कीस हज़ार तीन सौ के आसपास बेचें, इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास के स्टॉप लॉस से। और जहाँ तक लेड का सवाल है, लेड यहाँ से डेढ़ दो रुपये और नीचे फिसल सकता है। लेड में बिकवाली कर सकते हैं एक सौ चौवन पर एक सौ पचपन के स्टॉप लॉस से।
ठीक है, सुनील हैं भोपाल से हमारे साथ, पूछिए सुनील।
सर ये क्रूड है मेरे पास थ्री एट एट सिक्स में, तो ये
थ्री एट एट सिक्स में आपने बाई किया है,
जी जी तो कहाँ तक जा सकता है, कुछ आइडिया देंगे?
थ्री एट एट सिक्स, चलिए अच्छे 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 लेवल पे आपने बाई किया है। अभी मार्केट है थ्री नाइन फोर सेवन पर। आ, अभी प्रॉफिट बुक कर लें राजीव जी या बने रहे हैं और तेज़ी आप देख रहे हैं क्रूड में?
मुझे यहाँ से और पचास रुपये की और तेज़ी आते हुए लगती है इसमें। इनको एक स्टॉप लॉस सुझा देता हूँ, उनतालीस सौ पंद्रह का जो हमने अपनी बाइंग कॉल में स्टॉप लॉस दिया है उसी स्टॉप लॉस को बना के चलें। अगर स्टॉप लॉस ट्रिगर भी होता है तब भी इनको अराउंड अट्ठाईस उनतीस रुपये का मुनाफा बंधेगा। तो एक ट्रेल स्टॉप लॉस की तरह उनतालीस सौ पंद्रह का मेंटेन करें और उनतालीस सौ नब्बे पचानवे पर अपनी पोजीशन से एग्जिट करें।
ठीक है, ओके। नेक्स्ट सवाल है राहुल का मुजफ्फरनगर से, पूछिए राहुल।
सर मेरे सैंतीस हज़ार सात सौ रुपये पर दो लोट Gold के माइनस पड़े हैं सैंतीस हज़ार सात सौ पर। और एक कॉपर में सवाल है सर मेरा, कॉपर मेरी बाई पड़ी है सर चार सौ उनचास रुपये पाँच लोट सर।
कॉपर और Gold आपने बाई किया है?
Gold सर जी सर, Gold सेल किया है सर और कॉपर बाई की है।
अच्छा, Gold सेल कॉपर बाय, बताएं राजीव जी।
कॉपर में चार सौ अड़तालीस के आसपास आए, थोड़ा सा रिकवरी आने पर वहां से निकल जाएं। अभी बेस मेटल्स ट्रेंडलेस हैं, कॉपर भी कोई ट्रेंड नहीं पकड़ा हुआ है। चार सौ साठ के ऊपर जब भी कॉपर चलेगा तब भी एक ट्रेंड समझ में आएगा उसमें अपसाइड का। अदरवाइज अगर कॉपर की खरीदारी करनी हो तो चार सौ पैंतीस चालीस के बीच में करें, वहां से बाजार एक रिकवरी लेता है, वो सपोर्ट एरिया है। और दूसरा मृत्युंजय जी, दूसरा कमोडिटी क्या था इनका? Gold शायद, I think.
Gold,
हाँ जी, Gold में आपने सैंतीस हज़ार सात सौ पे जो बिकवाली किया है उसका एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलें। अड़तीस हज़ार पचास के ऊपर बाजार क्लोज करता है तब Gold के शॉर्ट से एग्जिट करें। एक बार बाजार ने डाउनवर्ड करेक्शन स्टार्ट किया, हो सकता है बाजार नीचे में आपको सैंतीस छः सौ सैंतीस पाँच सौ तक भी मिले, तो थोड़ा सा मुनाफा आपको मिल सकता है सौ से दो सौ रुपये का। वहाँ पर ये सैंतीस पाँच सौ के आसपास अपना प्रॉफिट लॉक कर सकते हैं। और अदरवाइज अगर ट्रेंड रिवर्सल हुआ वापस अपसाइड का तो अड़तीस हज़ार पचास का स्टॉप लॉस रखें।
ठीक है। विपिन है हमारे साथ गुरुग्राम से, पूछिए विपिन।
उस दिन सर पूछा था परसों दिन मेरे पास आपसे, तो छियालीस रुपये छियालीस रुपये पचास पैसे बेच रखे थे नेचुरल गैस, तो चौवन हमने रिकवर कर ले। आज हमने अट्ठावन रुपये तीस पैसे पे खरीद लिए, तो आज वो कहना मतलब डाउन हो गए, तो दो रुपये नीचे आ गए।
हम्म हम्म अभी हालांकि इन्होंने ये कहा है कि एक सौ साठ तक एन जी का भाव जाएगा, तो अगर आपने एक सौ अट्ठावन पर बाई किया है तो मेरे ख्याल से आपको एक सौ साठ तक का वेट तो करना चाहिए। क्या कहेंगे राजीव जी आप?
जी, नेचुरल गैस में ट्रेंड ऊपर का ही लगता है, एक सौ साठ तक जा सकता है। एक सौ तिरसठ पचास का स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करके चलें, क्योंकि एन जी भी एक सौ साठ बासठ पे एक अच्छा रेसिस्टेंस भी है इसमें। दूसरी तरफ तो बासठ के ऊपर फिर से चलेगा तो वहाँ फिर से लॉन्ग और बना सकते हैं वापस, बट पहला टारगेट साठ का रखेंगे, साठ के ऊपर थोड़ा वेट करना पड़ेगा। और स्टॉप लॉस बावन सॉरी तिरपन पचास का रखना है। अगर एवरेज करना चाहें तो छप्पन पे एवरेज भी कर सकते हैं।
ठीक है, राहुल है हमारे साथ मुंबई से, पूछिए राहुल।
नमस्कार सर, सर मैंने Gold बाय किया था अड़तीस तीन सौ पे और सिल्वर और Silver बाय कर रखी है मैंने चौवालीस हजार पे।
अड़तीस तीन सौ पे बाई किया आपने, चौवालीस हज़ार पे Silver, अड़तीस तीन सौ पे Gold आपने खरीदा है। राजीव जी ठीक ट्रेड है इनका?
मृत्युंजय जी, अगर medium term to long term अवधि के लिए इन्होंने लिया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी तक सोने चांदी में ट्रेंड रिवर्सल के कोई संकेत नहीं है, परंतु एक दो दिन के हिसाब से देखेंगे तो बाजार एक करेक्शन नीचे की तरफ दिखा सकता है। सोना नीचे में सैंतीस पाँच सौ तक भी आ सकता है और चांदी जो है एक बार forty three two hundred, forty three four hundred ये दो लेवल तक दिखा सकती है। तो अगर ये इतना लंबा अपना ट्रेड में वेट कर सकते हैं नीचे में तो वेट कर लें, अदरवाइज़ थोड़ा उछाल आए यहाँ से, लाइक सोना नौ सौ पचास अड़तीस सैंतीस नौ सौ पचास अड़तीस हज़ार के आसपास है, वहाँ एग्जिट करें, या फिर चांदी में से चवालीस हज़ार के आसपास ही एग्जिट करें।
ओके, गुलाब हैं हमारे साथ मुंबई से, पूछिए गुलाब,
हाँ जी सर, अपने सितंबर तक Gold का क्या रहेगा मुझे?
सितंबर तक Gold का रेट क्या रहेगा? राजीव जी क्या आउटलुक है आपका अगले महीने के लिए Gold का?
ओवरऑल आउटलुक बुलिश ही है सर। हमें आने वाले समय में एक बार साढ़े उनतालीस चालीस हज़ार दोनों स्तर आते हुए दिखते हैं। थोड़ा करेक्शन है, दो चार पाँच दिन का करेक्शन रह सकता है बाज़ार में, बट वो करेक्शन एक लेने का मौका ही रहेगा। आ, मेरी राय में सैंतीस पाँच सौ चार सौ अगर ये स्तर आ जाए नीचे में तो खरीद के चलना चाहिए। स्टॉप लॉस सैंतीस हज़ार के नीचे क्लोजिंग का रखना चाहिए और वापस से हम लक्ष्य इसमें पहला लक्ष्य तो साढ़े अड़तीस हज़ार रहेगा जो बाजार ने अभी तक का जो उच्चतम स्तर छुआ है अड़तीस हज़ार छः सौ के आसपास का, और फिर उसके बाद साढ़े उनतालीस चालीस हज़ार का टारगेट रहेगा।
नीरज हैं हमारे साथ कोटा से, पूछिए नीरज।
नमस्कार सर, मेरे को सोयाबीन और सोयाबीन ऑयल के लिए पूछना था, आगे क्या रहेगा?
सोयाबीन और सोयाबीन ऑयल क्या रहेगा आगे राजीव जी?
सोयाबीन छत्तीस सौ के आसपास अच्छा सपोर्ट ले रहा है। मुझे लगता है कि सोयाबीन शायद बेस बना रहा है, तो एक बार भाव सैंतीस सौ साढ़े सैंतीस सौ तक लगता है आ जाते हुए ऊपर में, तो छत्तीस सौ तीस के आसपास इसमें खरीदारी कर सकते हैं सोयाबीन में। ये पैंतीस सौ अस्सी के स्टॉप लॉस से टारगेट सैंतीस सौ पच्चीस सैंतीस सौ पचास रख सकते हैं।
ठीक, चलिए बहुत शुक्रिया राजीव जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कि कमोडिटी में कहां पर कमाई के मौके बनेंगे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही।